हेलो स्टूडेंट, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं Bsc second year physics 2nd paper, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका पार्ट वन हम करवा चुके थे, वो कुछ किसी कारण की वजह से आ, वो वीडियो थोड़ी सी रह गई थी, मतलब आधा आधा डेरिवेशन सॉल्व हुआ था, इसलिए हम ये पार्ट टू लेके आए हैं। इसमें हम अपना पूरा डेरिवेशन अपना कंप्लीट कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन है अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ट्वेंटी में भी देख सकते हो, ठीक है। ये है अपना क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन हम यहाँ सॉल्व कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हो कि कई बार कई यूनिवर्सिटी में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन है, सबसे पहले तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है उसी प्रकार से हमें आंसर देना है क्वेश्चन का, ठीक है। इसमें देखो क्वेश्चन क्या रहा कह रहा है, किसी बिंदु पर Vidhhut Kshetr Ki Teevrta Evam Vibhav को समझाइए तथा सिद्ध करो कि E vector is equal to minus del V या फिर E is equal to minus grade V। यहाँ पे डेल को ग्रेड, डेल जो है उसे ग्रेड बोला जाता है, ठीक है, ग्रेड भी बोला जाता है। तो यहाँ पे Vidhhut Kshetr Ki Teevrta और विभव आप लोग इलेवन ट्वेल्थ में इसकी डेफिनेशन देख चुके होंगे, यानी कि पढ़ चुके होंगे। तो आप लोग डेफिनेशन तो कहीं से भी देख सकते हो, केवल आप लोग को डेरिवेशन अच्छे से करना है। अगर आप लोग फिजिक्स में डेरिवेशन अच्छे से करोगे तो आप लोग को पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे E is equal to minus del V सिद्ध करना। अब देखो जो ये आ, मतलब ये जो फॉर्मूला या फिर आप लोग कह सकते हो इसको, जो ये व्यंजक दिया हुआ है, इक्वेशन दी हुई है, तो ये इसमें आप लोग देख सकते हो Vidhhut Kshetr Ki Teevrta और विभव बोला गया, यानी दोनों की डेफिनेशन इसीलिए यहाँ पे मांग रहे हैं क्योंकि दोनों में संबंध पूछा गया है, Vidhhut Kshetr Ki Teevrta और विभव में। तो तीव्रता क्या कहलाती है, मतलब कोई विद्युत क्षेत्र होगा, विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे एकांक धनावेश पर लगने वाले बल को उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, ठीक है। ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। अब विभव को देखते हैं, तो विभव विद्युत क्षेत्र में एकांक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को उस बिंदु पर विद्युत विभव कहते हैं, ठीक है। ये हो गया विद्युत विभव। तो विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की डेफिनेशन आप लोग कहीं से भी याद कर सकते हो। अगर ये आप लोग को इजी नहीं है तो आप लोग दूसरे किसी बुक से भी कर सकते हो, लेकिन इजी है, आप लोग कर लोगे। अब यहाँ पे इसका संबंध बताना है, इन दोनों के बीच में संबंध, रिलेशन, ठीक है। तो ये डेरिवेशन कैसे सॉल्व करना है ये बताते हैं। तो जो ये डेरिवेशन सॉल्व होगा विद्युत विभव की परिभाषा से होगा। तो यहाँ पे Vidhhut Kshetr Ki Teevrta तथा विभव में संबंध, देखो क्या बोल रहे हैं वो। माना किसी विद्युत क्षेत्र, यानी कोई विद्युत क्षेत्र ई है, उसमें दो कोई बिंदु है, एक एक्स वाई जेड बिंदु है तथा दूसरा क्या है x plus D X, Y plus D Y और जेड प्लस डी जेड। ये फर्स्ट है अपना और ये अपना सेकंड बिंदु है, ठीक है। तो जो फर्स्ट बिंदु है एक्स वाई जेड, उन पर, उस पर विभव क्या लग रहा है भी, और जो दूसरा बिंदु है उस पर भी प्लस डी भी। ये वाला जो हम पहले समझा चुके हैं, अभी इसके आगे हम सॉल्व करेंगे, आप लोग इसका पार्ट वन देख लीजिएगा।
तो जो बिंदु वन है उस पर विभव भी तथा दूसरा है जो उस पर भी प्लस डी भी लग रहा है। अब देखो इस बिंदु से यानी फर्स्ट वाले बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करना पड़ रहा है उसमें विभव में परिवर्तन हो रहा है, तो विभव में जो परिवर्तन होता है उसे डी वी से प्रदर्शित करते हैं। जैसा कि आप लोग इलेवन ट्वेल्थ में भी कहते हो ना कि परिवर्तन यानी दूसरे बिंदु से फर्स्ट वाले बिंदु को घटाते हैं तब यहाँ पे परिवर्तन आता है। तो V two minus V one हो गया। तो we to दूसरे जो दूसरा बिंदु है we to यानी दूसरे बिंदुओं को यहाँ पे लिख लिया माइनस we one one यानी फर्स्ट वाले बिंदु के आपने एक्स वाई जेड तो इनको ले लिया। अब देखो जब इसको माइनस करेंगे तो माइनस कैसे किया है, V X plus D X minus V X को, यानी अलग अलग बिंदु ले लिए। जैसे मान के चलो पहले एक्स प्लस डी एक्स में से माइनस एक्स घटाएंगे तो डी एक्स बचेगा और जो परिवर्तन होगा वो एक्स के सापेक्ष हो रहा है इसलिए del V upon del X ले लिया। अभी अभी इसी प्रकार आप क्या करेंगे, वाई के लिए करेंगे तो del V upon del Y, क्योंकि अब वाई के सापेक्ष कर रहे हैं और वाई प्लस डी वाई में से जब वाई जाएगा तो डी वाई बचेगा क्योंकि वाई से वाई तो कट जाएगा। इसी प्रकार जेड के लिए लेंगे तो plus del V upon del Z और अपना जेड प्लस डी जेड में से जेड घटाएंगे तो माइनस डी जेड, ठीक है, डी जेड बच जाएगा। अब देखो अब क्या करना है, डेल चाहिए ना अपन को इक्वेशन में, तो डेल के लिए क्या, डेल is equal to क्या होता है, I cap D upon D X, J cap D upon D Y, K cap D upon D Z. तो D upon D X, D upon D Y, D upon D Z दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, डॉट मल्टीप्लाई अगर करते हो तो आई आई का क्या हो जाता है, आई आई कैंसिल हो जाता है, जे जे का मल्टीप्लाई होकर जे कैंसिल हो जाता है और के के का मल्टीप्लाई होकर के के का। तो यहाँ पे इसको डॉट मल्टीप्लाई में तोड़ेंगे, यानी डॉट मल्टीप्लाई कर नहीं रहे, यहाँ पे तोड़ेंगे। देखो कैसे तोड़ना है, ठीक है। तो ये आ गया था अपना डेल अपॉन डेल एक्स, ठीक है, इसको आई कैप लिख सकते हो, प्लस डेल अपॉन, इसको अलग अलग कर रहे हैं क्योंकि आप लोग को क्या बनाना है, डेल बनाना है, तो del upon del Y J cap हो जाएगा, plus del del upon del Z K cap, इनको अलग अलग लिख रहे हैं, ठीक है। अपना एक ब्रैकेट ये हो गया और दूसरा डी एक्स के लिए बना देते हैं, तो D X I cap plus D D Y J cap plus D Z K cap, इस प्रकार से इनको अलग अलग कर लिया। तो इसकी वैल्यू तो अभी हम बता चुके हैं, इसके बराबर में आप लोग क्या लिख सकते हो, डेल लिख सकते हो ना, डेल। लेकिन यहाँ पे देखो भी लगा हुआ था ना साथ में, तो ये भी, ये भी, यहाँ से भी भी, अगर भी कॉमन ले लेते हैं यहाँ से तो अपना ये तो डेल की वेक्टर हो जाए, डेल की वैल्यू हो जाएगी और यहाँ पे इंटू में भी आ जाएगा, ठीक है। और ये काय की वैल्यू होती है, डी आर की होती है, डी आर वेक्टर की आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो, चूंकि D R vector is equal to होता है D X I cap plus D Y J cap plus D Z K cap.
तो ये काय के बराबर चल रहा था, डी भी परिवर्तन, विभव फलन में परिवर्तन चल रहा था। पार्ट वन देख के आइए, ठीक है, और अच्छे से क्लियर हो जाएगा जो आप लोग का डाउट है। अब इसके बराबर में आप लोग को क्या करना, विद्युत क्षेत्र भी चाहिए ना, तो विद्युत क्षेत्र के लिए क्या होता है विभव की परिभाषा से, यानी कि कोई विद्युत क्षेत्र है उसमें अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को उस बिंदु पर विभव फलन कहते हैं। तो विभव की परिभाषा से, क्योंकि विद्युत क्षेत्र भी चाहिए इसीलिए अब दूसरा लेंगे, ठीक है। V is equal to होता है minus E D R vector, तो यहाँ से डी आर वेक्टर की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, डी आर वेक्टर की जो हमने माना था वही वाली। V is equal to, इसको भी आप लोग क्या करोगे, आई जे के के फॉर्म में तोड़ लोगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इंटीग्रेशन था, इसको इस साइड लाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, डी भी बना सकते हैं, तो यहाँ पे minus E D R vector बचेगा, ठीक है, क्योंकि जो इंटीग्रेशन था इसका पक्षांतर करके इस साइड डी डी वी के रूप में ले लिया। अब देखो बिंदु कौन कौन से लिए, एक्स वाई जेड के लिए लिया ना, तो इसके लिए आप लोग क्या लिख सकते हो, आई कैप ई एक्स प्लस, और अपना ये माइनस बाहर चल रहा है, ठीक है, जे कैप ई वाई, क्योंकि वाई के सापेक्ष जे कैप लिया है, ठीक है, ई जेड के कैप हो जाएगा। और डी आर वेक्टर की वैल्यू रख देते हैं, डी आर वेक्टर की क्या होती है, D X I cap plus D Y J cap plus D Z K cap, ठीक है, या फिर आई जे के को आगे भी लिख सकते हो। अब इसका डॉट मल्टीप्लाई करेंगे तो आई जे के का मतलब आई, आई का आई से, जे का जे का, के का के से करेंगे, ठीक है, तो माइनस तो अपना जो का त्यों रहेगा ये वाला, आई का आई से यानी ई एक्स और अपना into D X, I I से करेंगे ना तो आई आई हट जाएगा। इसी प्रकार जे जे के लिए करेंगे तो ई वाई और अपना ये डी वाई और जे कैप हट जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार के के का करेंगे तो ई जेड और अपना ये साथ में डी जेड आ जाएगा। इसको आप लोग इक्वेशन जो अभी देखो इसको सेकंड दे दीजिए, और जो अभी हमने निकाला था ना उसके लिए आप लोग क्या करोगे, इक्वेशन फर्स्ट दे दीजिए। यहाँ पे जो निकाला था D V is equal to, इसको आप लोग क्या करोगे, समीकरण एक। अब देखो समीकरण एक में भी डी वी के बराबर आया है और समीकरण दो में भी डी वी के बराबर आया है, तो दोनों को बराबर लिख सकते हैं ना, तो समीकरण एक व दो से, ठीक है। तो यानी कि क्या कर सकते हो यहाँ पे, इक्वेशन फर्स्ट में क्या आया है, डेल भी यानी del vector V D R vector is equal to, इसको बराबर लिख सकते हैं एक काम कर सकते थे, इस इतना करने की आवश्यकता ही नहीं थी। आप लोग d V is equal to minus E, क्योंकि डी वी के बराबर ई आई और ये इक्वेशन आई है, ठीक है। तो इतना ही आप लोग लिख लीजिएगा। दोनों से डी आर वेक्टर कैंसिल हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, del V is equal to minus E आ जाएगा। लेकिन सिद्ध क्या करना था, E is equal to minus grad V, तो माइनस इस साइड आ जाएगा। ई इज इक्वल टू आप लोग इसको माइनस डेल वेक्टर भी भी लिख सकते हो, या डेल के लिए क्या बताया है, ग्रेड भी भी लिख सकते हो। ये हो गया आप लोग का प्रूफ, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग को ये व्यंजक सॉल्व करना था। तो आप लोग Bsc second year के और वीडियोस देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। अब देखो सीधी सी बात है, इसमें दो बिंदु लेने थे, X Y Z, X plus D X, Y plus D Y और जेड प्लस डी जेड, ठीक है। दो बिंदु ले लिए, दोनों का विभव फलन में परिवर्तन कर दिया, मतलब परिवर्तन होगा तो V two minus V one हो जाएगा। तो जो we to यानी दूसरे बिंदु से फर्स्ट वाले बिंदु को घटाना था, उसमें परिवर्तन होगा तो डेल we अपन मतलब डेल एक्स के सापेक्ष होगा, दूसरा वाई के सापेक्ष और तीसरा जेड के सापेक्ष होगा। फिर उन दोनों का डॉट मल्टीप्लाई अलग अलग तोड़ दिया डॉट मल्टीप्लाई से, ठीक है। और विभव की परिभाषा विद्युत क्षेत्र भी चाहिए था ना, तो एक विभव की परिभाषा होती है जिसे V is equal to minus integration E D R बोलते हैं। तो जो इंटीग्रेशन, ये अपना इंटीग्रेशन था ना, तो इसका पक्षांतर करके यहाँ पे डी भी कर दिया। फिर दोनों इक्वेशन को बराबर रख के आप लोग का यहाँ डेरिवेशन सॉल्व हुआ। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।